Hello doston, YouTube channel tech tandav में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, फोन में software update nahi ho raha hai. ऐसा दोस्तों मेरा फोन में भी दो तीन बार हुआ था। फोन में अपडेट डाउनलोड तो हो जाता है, लेकिन जब भी हम लोग इंस्टॉल करने जाते हैं तो अपडेट इंस्टॉल नहीं होता। तो मैंने पता किया कि ऐसा क्यों हो रहा है और मुझे पता चला कि फोन में कुछ प्रॉब्लम की वजह से ऐसा होता है। फोन को अपडेट करने से पहले फोन में हमें कुछ प्रोसेस करना पड़ता है और वो प्रोसेस मैंने फोन में किया था और मेरा फोन अपडेट हो गए है। तो दोस्तों आज मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि फोन में सॉफ्टवेयर अपडेट क्यों नहीं होता है और इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों छोटा सा वीडियो होगा, वीडियो को पूरा देख लेना। तो दोस्तों मैं हूँ Rabi Ray. अभी तक अगर चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर लीजिए और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों फोन को अपडेट करने से पहले हमें फोन में तीन काम करना होगा। सबसे पहले तो हमें फाइल मैनेजर पे जाना है। फिर यहाँ पे हमें इंटरनल स्टोरेज को चेक कर लेना है कि हमारे फ़ोन में इंटरनल स्टोरेज कितना फ्री है, मतलब खाली है। अगर फ़ोन में इंटरनल स्टोरेज फुल है या फिर वन जी बी या फिर टू जी बी फ्री है तो आपको फ़ोन का इंटरनल स्टोरेज को और थोड़ा फ्री करना होगा, पाँच से छः जी बी तक खाली रखना होगा, ठीक है। तो आपका इंटरनल स्टोरेज अगर खाली नहीं है तो आप यहाँ पे कुछ डिलीट करके पहले इंटरनल स्टोरेज को खाली कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों देखिए हमें क्या करना है। दोस्तों आप जानते होंगे कि फोन में ट्रैश फाइल, जंक फाइल या फिर कैच फाइल क्रिएट होता है। तो फोन को अपडेट करने से पहले आपको कैच फाइल, जंक फाइल या फिर ट्रैश फाइल क्लीन करना होगा, ठीक है। अगर फोन में जंक फाइल, ट्रैश फाइल या फिर कैच फाइल रहेगा तो आपका phone update नहीं होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपका फोन में एक क्लीनर होना चाहिए। हर फोन में कोई ना कोई क्लीनर होता है। जैसे कि मेरा फोन में देखिए सिक्योरिटी नाम का एक क्लीनर ऐप है। आपका फोन में जो भी नाम का क्लीनर ऐप है उसको आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। और अगर आपका फोन में क्लीनर ऐप नहीं है तो आप क्या करेंगे, प्ले स्टोर में जाकर फोन मास्टर नाम का एक ऐप है उसको फोन में इंस्टॉल कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए हमें क्लीनर ऐप से क्या करना है, हमें क्लीनर ऐप को ओपन करना है। फिर इस ऐप में आकर आपको तीन काम करना है। एक है ऑप्टिमाइज, ऑप्टिमाइज में आपको टैप करके फ़ोन को ऑप्टिमाइज कर लेना है, ठीक है। फिर हमें बैक आना है। फिर आपको यहाँ पे क्लीनर का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको टैप कर देना है, ठीक है। टैप करते इस तरह से क्लीन हो जाएगा फ़ोन। फिर आपको बैक जाना है। फिर आपको यहाँ पे और एक ऑप्शन मिलेगा बूस्ट स्पीड, इस पर भी आपको टैप कर देना है, ठीक है। देखिए मेरा फ़ोन में इस समय कैच है 461 MB, तो ये कैच को मुझे यहाँ से क्लीन करना है। नीचे यहाँ पे देखिए बूस्ट स्पीड, इस पे हमें टैप कर देना है, ठीक है। तो आपका फ़ोन में क्लीनर ऐप से ये तीन काम करना है। इससे फ़ोन का जो कैच, ट्रैश और जंक फाइल है वो सारे क्लीन हो जाएगा और फ़ोन ऑप्टिमाइज हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, हर फोन में एक ओवरव्यू बटन होता है, यहाँ पे साइड में रहता है, उस पर आपको टैप करके बैकग्राउंड में जितने भी ऐप ओपन है वो सारे ऐप को यहाँ से हटा देना है एक एक करके, ठीक है। तो अब ये फ़ोन पूरा क्लीन हो गए हैं और ये फ़ोन आप सॉफ्टवेयर अपडेट के लिए पूरा तैयार है। तो इस तरह दोस्तों सबसे पहले आपको फ़ोन को क्लीन करना है और स्पेस को खाली करना है। इसके बाद फ़ोन को सॉफ्टवेयर अपडेट में लगाना है, ठीक है। और इस बार आपका फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक कर देना। तो आज के लिए इतना ही, thank you, bye bye.